हाय एवरीवन, मैं हूँ रीना। बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल REENA KI DUNIYA। तो थंबनेल देख के और स्क्रीन पे देख के आप समझ ही गए होंगे कि आज की जो वीडियो है वो फेशियल पे है। जी हाँ, आज मैं आपको होम मेड फेशियल करके दिखाऊंगी, वो भी पपाया से। जैसा कि सबको पता है कि पपाया एक बहुत ही स्वादिष्ट और न्यूट्रिशियस फल है जो कि लगभग सालों भर मिलता है और इसमें बहुत से एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं जो हमारे स्किन के लिए बेनिफिशियल हो, होते हैं। इसमें पाए जाते हैं vitamin C, vitamin A, vitamin E, vitamin K और ऐसा एक, अ, एंजाइम भी पाया जाता है जिसे बोलते हैं पापिन, जो हमारी स्किन की इलास्टिसिटी को मेंटेन करता है। पपाया में स्किन वाइटनिंग प्रॉपर्टीज़ पाया जाता है जो कि एक नेचुरल ब्लीच का भी काम करता है और ये हमारे मॉइस्चर को भी लॉक करने में काफ़ी हद तक हेल्प करता है। तो चलिए फटाफट से फेशियल करते हैं। तो वीडियो में जाने से पहले मेक श्योर मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। तो यहाँ पे कुछ आपको इंग्रेडिएंट मिलेगी, ये सारे इंग्रेडिएंट आपके किचन में अवेलेबल है, आपको कुछ भी मंगवाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे क्या किया है, पपाया को ग्राइंड कर लिया है और एक पेस्ट के फॉर्म में। और यहाँ पे मैंने लिया है कच्चा दूध, चीनी, नींबू, गुलाब जल और हल्दी, और दो इंग्रेडिएंट छूट गए थे जो कि है बेसन और कर्ड। तो चलिए फटाफट से फेशियल को स्टार्ट करते हैं। तो फेशियल स्टार्ट करने से पहले मैं आपको स्किन को दिखा रही हूँ। मेरा स्किन बहुत ही फ्लेकी हो गया था, बहुत ही डल हो गया था। तो चलिए सबसे पहला जो स्टेप है वो क्लिनजिंग, यानी कि कभी भी कोई भी फेशियल करते हैं तो सबसे पहले हम अपनी स्किन को क्लीन करते हैं। क्लीन करने से जितने भी डर्ट ऑयल है हमारे स्किन से निकल जाते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे पपाया पल्प लिया है, फिर उसमें मैंने गुलाब जल डाले हैं और इसमें half, I think two three drops of आप, लेमन जूस डाल सकते हैं और इसे अच्छी तरह से मिक्स करके अपने फेस पे लगाएं और अपने चेहरे को अच्छी तरह से क्लीन करें। तो इस तरह से आप क्लीनिंग प्रोसेस बहुत ज़रूरी है। कभी भी कोई भी फेशियल आप करते हैं तो सबसे पहले आपके स्किन को क्लीन करना चाहिए। क्लीन करने से ये क्लीन हेल्प करता है हमारे ऑयल स्किन से ऑयल डर्ट को रिमूव करने के लिए। अच्छा, यहाँ पे जो थोड़ा बहुत जो भी बचा हुआ था मैं अपने हैंड में भी लगा ले रही थी। अब इसे मैं वॉश करके आई हूँ। तो ये देखिए पहला स्टेप मैंने कंप्लीट कर लिया है। अब बढ़ती हूँ मैं सेकंड स्टेप के लिए। तो सेकंड स्टेप जो है वो है स्क्रबिंग का। तो यहाँ पे मैं स्क्रब के लिए मैंने फिर से पपाया पल्प लिया है और उसमें मैं एक चम्मच चीनी ऐड कर रही हूँ। शुगर में पाया जाता है ग्लाइकोलिक, ग्लाइकोलिक एसिड, जो हमारे स्किन के लिए भी बहुत ही अच्छा, मतलब ये ना एक तरह का दरदरा जैसा रहता है, तो जो हमारे जितने भी ब्लैक हेड्स है वाइट हेड्स है आसानी से निकल जाते हैं। ज़्यादातर आप, आप ना टी जोन एरिया में अच्छी तरह से स्क्रब करें, वहीं पे हमारा जो ब्लैक हेड्स है वाइट हेड्स है ज़्यादातर होता है और गंदगी भी होता है। तो इस तरह से आप पूरे अपने स्किन को स्क्रब कर ले। फिर यहाँ पे वही जुगाड़ू हम इंडियन का मॉम का तो काम ही है, जो बचा खुचा है पूरा बचने ही नहीं देना, सारे लगा लेना। तो यहाँ पे मैं अपने हैंड को भी स्क्रब कर रही हूँ और आप चाहे तो अपने लिप्स को भी स्क्रब करें। स्क्रबिंग करना बहुत ही ज़रूरी है गाइस, इससे हमारे डेड सेल निकल जाते हैं और हमारा स्किन नेचुरली ग्लो भी करता है और खिला खिला दिखता भी है। अब बढ़ती हूँ मैं थर्ड स्टेप की ओर। तो थर्ड स्टेप के लिए यहाँ पे मैं मॉइस्चराइज़र या मसाज क्रीम बना रही हूँ। तो इसके लिए मैंने फिर से एक चम्मच पपाया पल्प लिया है, उसमें मैंने कच्चा दूध ऐड किया है। अगर आप कच्चा दूध नहीं है तो आप मलाई भी ऐड कर सकते हैं। और एक चम्मच मैंने यहाँ पे हनी ऐड किया है। तीनों को मैं अच्छी तरह से मिक्स कर रही हूँ। हनी हमारे स्किन में ना नेचुरल साइन प्रोवाइड करता है। तो चलिए अब यहाँ पे मैं मसाज कर रही हूँ। तो इस तरह से आप पूरे फेस में अच्छी तरह से मसाज क्रीम लगाएँ और अच्छी तरह से सर्कुलर मोशन से करते हुए पूरे फेस को मसाज करें। ये देख रहे हैं आप जिस तरह से मैं कर रही हूँ। और जो मसाजिंग है ना, जैसे आप हमेशा अपवर्ड की तरफ करें तो इस तरह से सैगिंग जो होता है ना वो नहीं होगा, मतलब जो गाल वगैरह लटक जाता है वो नहीं होगा। तो जब भी आप मसाज करें या क्रीम लगाएं तो अपवर्ड की तरफ इस तरह से लगाएं। मसाज करने से या मॉइस्चराइज़र क्रीम लगाने से हमारे स्किन जो होता है वो हाइड्रेट होता है और ये इस इससे हमारे जो फाइन लाइन्स है वो भी रिड्यूस होता है और पपाया हेल्प करता है टैनिंग को भी रिमूव करने के लिए। तो इस गर्मी आप इस फेशियल को ज़रूर ट्राई करें गाइस। अगर आप मुझमें मुझे फॉलो करते हैं या मुझे देखते हैं और मुझ पर ट्रस्ट करते हैं ना गाइस, तो एक बार आप ज़रूर से ज़रूर papaya facial करिएगा, आपको फ़र्क ज़रूर दिखेगा। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे मसाज कंप्लीट कर लिया। आप देख सकते हैं मेरा चेहरा एकदम कितना खिला हुआ और कितना साफ दिख रहा है। अब बढ़ती हूँ लास्ट स्टेप की ओर। जो लास्ट स्टेप है वो है फेस पैक। तो फेस पैक बनाने के लिए मैंने फिर से यहाँ पे पपाया पल्प लिया है। अब उसमें मैं चुटकी भर हल्दी डालूंगी, उसके बाद उसमें मैं डालूंगी बेसन, देन उस पर मैं डालूंगी कर्ड। तो इन तीनों को, इन चारों को मैं अच्छी तरह से मिक्स करके एक फेस पैक बनाऊंगी और इसे मैं अपने फेस में और नेक में अच्छी तरह से लगा लूँगी। तो देखिए इस तरह से मैंने अच्छी तरह से उसे मिक्स कर लिया। अब मैं इसे फेस में भी और पूरे नेक में अच्छी तरह से अप्लाई करूँगी। मतलब कहते हैं ना पपाया गाइस ऐसा फ्रूट है, आप तो उस उसे खाएंगे तो वो तो बेनिफिट होता ही है, आप उसे स्किन में भी लगाएंगे तो भी बहुत ही बेनिफिशियल। मतलब आपको डाइजेशन का भी अगर प्रॉब्लम है ना गाइस, तो पपीता बहुत ही फ़ायदेमंद इंग्रेडिएंट है। तो आप इसे कच्चा भी खा सकते हैं और हम लोग तो पका खाते ही हैं। तो ये देखिए 10 मिनट बातें करते करते मेरा फेस पैक सूख गया है। तो अब मैं चली इसे हटाने के लिए। तो इसे हटाने से पहले मैं हल्का हल्का सा मैं इसे रब कर रही हूँ अपने फेस पे ही, इस तरह से हल्का हल्का रब करते हुए अब मैं इसे ठंडे पानी से धो लूँगी। तो इस तरह से पूरा रब किया और ये देखिए आफ्टर वॉश जो मेरा चेहरा कितना खिला हुआ और कितना साफ़ है। जैसा कि मैंने पहले ही बोला कि इसमें नेचुरल स्किन वाइटनिंग प्रॉपर्टीज़ है जो आपको नेचुरल ब्लीच प्रोवाइड करता है और ये आपके ब्लेमिशेस को यानी दाग धब्बे को भी हटाने में हेल्प करता है। और सबसे मेन बात जो अभी गर्मियों में हो जाता है ना गाइस, टैनिंग, टैनिंग के लिए भी ये बहुत ही अच्छा साबित होता है, आपको टैनिंग होने से ये बचाता है। तो आप देख सकते हैं मेरा स्किन कितना साफ़ और ग्लोई लग रहा है। सामने से मैं दिखा रही हूँ, आप देख सकते हैं। तो आई होप आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो। अगर हेल्पफुल हो गाइस तो please like my video, share and subscribe. मिलते हैं ऐसे ही नए बेहतरीन वीडियो के साथ। Till then bye bye.